देश में हाइच स्पीड मोबिलिटी के सपने को सकार करने के लिए लगतार एक्षन हो रहा है सरकार कई मोचों पर काम कर रही है एक तरफ बंदे भारत ट्रेन उनको बड़ी संख्या में बनाय जा रहा है ताकि वो बड़ी संख्य में ज्यादा से ज्यादा रेल पटरी उपर दोड़े लेकिन एक और लेटेस्ट डेवलप्मेंट ये है एक अच्छी खबर ये है कि दिल्ली से मेरट की बीच चलने वाली मिनी बुलेट ट्रेन यानि कि रैपीड रेल वो अपनी गुजरात की मैनुफेक्चरिंग प्लांट से बन करके इस वक्त दुहाई डिपो पहुँच चुकी है गुजरात के सावली से उत्तरप्रदेश के दुहाई डिपो में पहुँची भारत की पहली रैपीड रेल बहारत के पहले राटीयस रैपीड रेल ट्रेंसेट का पहला प्रेंसेट जिसमें 6 डिपे हैं वोर पहली रैपीड रेल इस वक्त दुहाई डिपो पहुँच चुकी है गुजरात के सावली में यानि की ऐलस्टरं के मैनुफेक्चरिंग प्लांट जो सावली में है वहां से ये पहला ट्रेंसेट जिसमें 6 डिपे हैं इसको इस वक्त दुहाई जो राजिस्थान हर्याना और अंत में उत्तर प्रदेश का सफर्द तै किया है इस ट्रेन सेट के सभी छट बे अलग-अलग क्रेलर पर लाद करके लाए गए हैं दुहाई डिपो पहुंचने पर इन्हें क्रेन की साहता से उतारा गया और अब आने वाले दिनों में डिपो मे नहीं इस पूरी ट्रेन सेट को असेंबल किया जाएगा दुहाई डिपो में इनके लिए बखादा ट्रैक बनकर करके तयार भी हो चुका है जहां पर इस ट्रेन सेट की टेस्टिंग के लिए पूरी तैयारी हो चुकी है और आटीयस ने ट्रेनों के संचालन के लिए दोहाई डिपो में ही प्रशास्निक भवन भी बनाया है माना जा रहा है कि इसी साल के अंत में इसका ट्राइल रन पट्रियों पर शुरू हो जाएगा लक्ष यही है कि मार्च मार्च 2023 में Rapid Rail Train Corporation जो है RTS वो कोशिच यही कर रही है लक्ष यही है कि मार्च 2023 में इस Rapid Rail को प्रायोटी सेक्षन में जानी कि किलो मिटर प्रति घंटी की रफ्ता से ट्रेंच चलेगी और इसके इसमें बैठ करके यात्री बहुत कम समय में मेरट से दिली के बीच का सफर तै कर पाएंगे तो एक बड़ा development high speed mobility को लेकर के जहां पर होता वह नजर आ रहा है और इसके जरे कोशिच ही है कि आने वाले दिनों में लोग कम समय में दो शहरों के बीच का सफर जल्दी तै कर पाएं